नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. रीवा जिला स्थित प्रो स्किल hub IT software नौकरी प्लेसमेंट के साथ रीवा के छात्रों के सपनों को हकीकत में बदल रहा है। प्रो स्किल हब ने फिर एक बार साबित किया है कि आईटी सॉफ्टवेयर कंपनी में प्लेसमेंट देने के लिए विंध्य का सर्वश्रेष्ठ संस्थान है। प्रो स्किल न केवल सीएस ब्रांच के बच्चों को प्लेसमेंट दिलाया, बल्कि art, commerce, agriculture, BSc graduate student को भी आईटी सॉफ्टवेयर कंपनी में नौकरी दिलवाया है। प्रो स्किल हब युवाओं के अच्छे भविष्य के लिए अग्रसर है। आपको बता दें कि एपीएस यूनिवर्सिटी से पास आउट हुए गौरव सेंगर को प्रो स्किल हब की प्रोफेशनल ट्रेनिंग से पाँच लाख रुपए का पैकेज मिला है। गौरव इंदौर की आईटी एमएनसी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर बने हैं। यहां पर बताते चलें कि गौरव नॉन सीएस बैकग्राउंड से हैं। इन्होंने एपीएस यूनिवर्सिटी से बीएससी किया था। गौरव ने प्रो स्किल हब के बारे में बताते हुए कहा कि पहले यहां इंग्लिश सिखाया जाता है, वह भी बिल्कुल शुरुआत से। इसके बाद स्क्रैच से कोडिंग सिखाई जाती है और अंततः दो महीने इंटरव्यू के लिए प्रैक्टिस कराई जाती है। वहीं नॉन कंप्यूटर साइंस बच्चों को छः महीने की ट्रेनिंग से प्लेसमेंट मिलते देख अब कंप्यूटर साइंस के BTech, MTech, BCA, BSc computer science के छात्र ने भी जोरों शोरों से एडमिशन लेना शुरू कर दिया है। आइए सुनते हैं सबसे पहले गौरव को उनका प्रो स्किल हब को लेकर क्या अनुभव रहा है।
Hello everyone, I am Gaurav Singh Sengar. I had completed BSc from APS University Rewa and also I had completed MSc Physics from the same university. I am not from CS background, but thanks to Pro Skill Hub, I got my placement in US based IT software company Indore. Pro Skill helped me in achieving my first job in IT software company. I could not imagine myself as IT software developer. This could happen only and only with the help of Pro Skill Hub. Literally, Pro Skill Hub is the future of students of Rewa as well as Vindhya. Pro Skill can make anyone's career in IT field as it makes of mine. So thank you so much Pro Skill and team.
आपको बता दें कि प्रो स्किल हब के फर्स्ट बैच के 100% स्टूडेंट अच्छी जगह पर काम कर रहे हैं। बता दें कि छह महीने पहले प्रो स्किल का दूसरा बैच शुरू हुआ, जिसमें गौरव और उनके साथ कई अलग-अलग छात्र आईटी कंपनी के इंटरव्यूज क्लियर किए हैं। वहीं कुछ छात्रों के द्वारा यह भी बताया गया कि चार साल कॉलेज किए हैं और साल की एक से डेढ़ लाख रुपए फीस भी भरी और इसके बाद बाहर साठ हजार रुपए देकर कोडिंग क्लासेस ज्वाइन की, जहां बोर्ड पर कोडिंग सिखा दी जाती थी।
कॉलेज से पास आउट होकर सोचे कि बाहर जाकर ट्रेनिंग लेंगे तो अच्छा सीखने को मिलेगा, लेकिन वहां पैसे व्यर्थ हुए और वहीं 400 बच्चों के साथ बोर्ड पर पढ़ा दिया गया। फिर खुद इंटरव्यूज ढूंढ कर बैठे, लेकिन क्लियर नहीं हुआ क्योंकि इंटरव्यूज इंग्लिश में होते हैं। मशीन राउंड में कोडिंग क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, सब कुछ इंग्लिश से होता है, तो प्रश्न भी समझने में मुश्किल हो जाती है। इसके बाद रीवा में प्लेसमेंट न्यूज़ देखकर प्रो स्किल हब ज्वाइन किया और यहाँ से एक अच्छा प्लेसमेंट मिला।